नमस्कार आज हम आपको टिल्टिंग ट्रेन के बारे में बताएंगे टिल्टिंग ट्रेन क्या है? इसका नाम बहुत कम लोगों ने सुना होगा बुलेट ट्रेन एक टिल्टिल ट्रेन है जुकने वाली ट्रेन जब हम किसी ट्रेन या बस पर बैट करके मुड़ते हैं ऐसे बस मुड़ती है तो उसके अंदर जो भी लोग बैठे होते हैं उनमें एक सेंट्रिक फ्यूगल फोर्स लगता है और वो बाहर की ओर जुग जाते हैं यह सभी ने अन्भू किया होगा और यह प्राबलम बुलेट ट्रेन में ज्यादा है क्योंकि वो बहुत तेजी से चलती है लेकिन जो लोग साइकिल चलाते हैं उन्होंने देखा होगा कि साइकिल सबार जुग जाता है बाई और टिल्ट हो जाता है वैसा करने से यह प्राबलम काम हो जाती है तो बुलेट ट् इकी स्कॉ immersion और ये से साइकल सी होती है अगे बहुत जादा नहीं यहां पर देखिए ये पट्री है पंदेक है कि फिस इस को बोलते हैं बोगी और उपर के पल्सन को मोते हैं कार आधा है कि इसमें कोई आधा है तो gwelते है दिस्ट्धीस कमiçãoग कम जाता हो गया तो यह मोड गई और इसका जो control है वो passive और active दोनों हो सकता है active control का मतलब इसको लगातार control किया जा सके इस car body को कितना जुकाना है कब जुकाना है मोड आने से पहले जुकाना है या मोड आने पर जुकाना है यह सब कर सकते हैं, तो ऐसा करने से जो लोग बैठे होते हैं उनको कम पता चलता है कि ट्रेन मोड रही है तो उतने हिम मोड के एंगल पर ट्रेन जादा श्वीड से मोड सकती है आप चूकी bullet train मुड़ने पर थोड़ा सा जुख जाती है इसलिए उसको बोलते हैं जुकने वाली train या या टिल्टिंग train जब सीधा चलती है तो यह नहीं जुकती है मुड़ने पर ही जुकती है वो भी थोड़ा सा यह जो नर्मल बस या नर्मल train है उनमें ऐसा नहीं होता अब आज यहीं समाप्त करते हैं